नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। समाज में रंग भेद एक अलग ही मुद्दा है। पहले जहां लड़कियों को इससे काफ़ी कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ता था, अब वहीं पुरुषों को भी इसकी वजह से काफ़ी कुछ झेलना पड़ता है। लेकिन अब वहीं कोर्ट ने इसको लेकर एक पहल शुरू की है। अब आखिर कोर्ट ने इसको लेकर क्या पहल शुरू की है, आपको आगे के वीडियो में विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। पति की स्किन का रंग काला होने के कारण उसका अपमान करना क्रूरता है। ऐसा यदि लगातार जारी रहता है तो फिर यह तलाक का एक ठोस आधार बनता है। कर्नाटक High Court ने तलाक के एक केस की सुनवाई करते हुए यह अहम टिप्पणी की। उच्च न्यायालय ने 44 वर्षीय व्यक्ति को अपनी 41 वर्षीय पत्नी से तलाक दिए जाने की मंजूरी देते हुए हाल में एक फैसले में यह टिप्पणी की। अदालत ने कहा कि उपलब्ध साक्ष्यों की बारीकी से जांच करने पर निष्कर्ष निकलता है कि पत्नी काला रंग होने की वजह से अपने पति का अपमान करती थी और वह इसी वजह से पति को छोड़कर चली गई थी। उच्च न्यायालय ने हिंदू विवाह अधिनियम की धारा तेरह एक ए के तहत तलाक की याचिका मंजूर करते हुए कहा कि इस पहलू को छिपाने के लिए उसने पति के खिलाफ अवैध संबंधों के झूठे आरोप लगाए। यह तथ्य निश्चित तौर पर क्रूरता के समान है। बताते चले कि बेंगलुरु के रहने वाले इस दंपति ने 2007 में शादी की थी और उनकी एक बेटी भी है। पति ने 2012 में बेंगलुरु की एक पारिवारिक अदालत में तलाक की याचिका दायर की थी। महिला ने भी भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अंठानवे ए के तहत अपने पति तथा ससुराल वालों के खिलाफ एक मामला दर्ज कराया था। उसने घरेलू हिंसा कानून के तहत भी एक मामला दर्ज कराया और बच्ची को छोड़कर अपने माता-पिता के साथ रहने लगी। उसने पारिवारिक अदालत में आरोपों से इनकार कर दिया और पति तथा ससुराल वालों पर उसे प्रताड़ित करने का आरोप लगाया। पारिवारिक अदालत ने 2017 में तलाक के लिए पति की याचिका खारिज कर दी थी, जिसके बाद उसने उच्च न्यायालय का रुख किया था। न्यायमूर्ति आलोक आराधे और न्यायमूर्ति अनंत रामनाथ हेगड़े की खंडपीठ ने कहा कि पति का कहना है कि पत्नी उसका काला रंग होने की वजह से उसे अपमानित करती थी। पति ने यह भी कहा कि वह बच्ची की खातिर इस अपमान को सहता था। उच्च न्यायालय ने कहा कि पति को काला कहना क्रूरता के समान है। उसने पारिवारिक अदालत के फैसले को रद्द करते हुए कहा, पत्नी ने पति के पास लौटने की कोई कोशिश नहीं की और रिकॉर्ड में उपलब्ध साक्ष्य यही साबित करते हैं कि उसे पति का रंग काला होने की वजह से इस शादी से कोई दिलचस्पी नहीं थी। इन दलीलों के संदर्भ में यह अनुरोध किया जाता है कि पारिवारिक अदालत विवाह भंग करने का आदेश दे। जैसा कि कोर्ट ने यह पहल की शुरुआत की है, जिससे आने वाले समय में लोगों को काफ़ी कुछ झेलना नहीं पड़ेगा।
बाकी इस पूरे मामले पर आपका क्या कुछ कहना है, आप क्या कहना चाहते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहे ek news24। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।